Hello friends, welcome to Smart Naukri channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही बड़े और इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसका एग्ज़ाम्स को लेके, जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है देश भर में और सभी बच्चे इस बात को लेके काफ़ी चिंतित हैं कि एग्ज़ाम्स को पोस्टपोन किया जाना चाहिए या नहीं। जी हाँ, बच्चों का तो एक ही मानना है, अगर बच्चों की राय देखी जाए कि एग्ज़ाम्स को पोस्टपोन कर देना चाहिए। और साथ ही दोस्तों, चैनल्स के माध्यम से मैं आपसे कहूँगा कि एग्ज़ाम्स आपका पोस्टपोन होगा, इसके पाँच मुख्य कारण हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जेईई मेन के एग्जाम से। तो जैसा आप सभी को पता है, जेईई मेन एग्जाम जो है इंजीनियरिंग लेवल के लिए होता है, ऑल ओवर इंडिया के लिए। जी हाँ, एग्जाम्स होता है ये एंट्रेंस एग्जाम। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, यहाँ पे मैंने आपको पूरा पेपर पैटर्न बताया हुआ है, ओल्ड एग्जाम पैटर्न और न्यू एग्जाम पैटर्न जिस हिसाब से होता है, बीटेक, बी आर्क। फिर हम चलते हैं इसके बारे में और डिटेल्स में। जी हाँ दोस्तों, जेईई मेन एग्जाम्स को जो है न्यू एग्जाम पैटर्न भी आ चुका है। इसको लेके तमाम बच्चे, जी हाँ, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हो चाहे ज़मीनी स्तर पे हो, तमाम जगहों पे आपने अभी देखा होगा, न्यूज़ चैनल्स पे भी जो है साफ साफ बताया जा रहा है कि बच्चे भूख हड़ताल तक पर जो है बैठ चुके हैं। तो ये एग्जाम्स क्या है, क्यों बच्चों को ज़बरदस्ती देना पड़ रहा है इस एग्ज़ाम को, क्यों सरकार इस बार जो है बच्चों के लिए जो है थोड़ा भी पोलाइट नहीं हो रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लॉकडाउन से पहले कहते हैं कि जान है तो जहान है, लेकिन अब क्या हो गया है कि बच्चों के लिए अब जान से ज़्यादा उनकी एग्ज़ाम की ज़्यादा वैल्यू दी जा रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो बहुत ही ज़्यादा जो है सोशल मीडिया पे वायरल हो रही हैं। तो दोस्तों, एग्ज़ाम्स में आपको बता दूं, टोटल जो बच्चे हैं लगभग एग्जाम में वो पंद्रह लाख सत्तानवे हज़ार चार सौ तैंतीस बच्चे नीट के एग्जाम में बैठे हुए हैं और लगभग साढ़े तेरह लाख के आसपास बच्चे जो हैं इसमें जेई में बैठे हुए हैं। अगर हम ओवरऑल देखें तो 25 लाख से ज़्यादा बच्चे टोटल दिख रहे हैं इसमें। जी हाँ, 25 से लेकर 30 के बीच में है टोटल ये आंकड़े। और इतनी बड़ी संख्या में जब बच्चे सेंटर्स पे जब जाएंगे, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर भी इस प्रकार कहीं पर भी अगर आप सेंटर पर बैठाते हैं इतने बच्चों को एग्जाम सेंटर्स पे, तो कितने ज़्यादा बच्चे इंटरेक्ट होंगे, एक दूसरे से इंटरेक्ट होंगे। लोगों का क्या कहना है, सरकार का क्या कहना है? सरकार का कहना है कि बच्चों पर, यंगस्टर पे कोरोना वायरस का इफेक्ट उतना ज़्यादा नहीं होता जितना कि सीनियर सिटीजन्स पे होता है, गर्भवती महिलाओं पे होता है, बच्चों पर होता है। लेकिन क्या ये बच्चे एग्जाम देने के बाद जब इन्फेक्टेड होंगे तो क्या ये अपने घर नहीं जाएंगे? और जब ये घर जाएंगे तो क्या इनके घर में जो इनके पेरेंट्स हैं, जो इनके दादा दादी हैं, जो जॉइंट फैमिली में ज़्यादा रहते हैं, आप सभी को पता है भारत में जॉइंट फैमिली में लोग रहते हैं, दादा दादी, चाचा चाची, मौसा मौसी, तमाम लोगों के साथ लोग रहते हैं, परिवार के साथ रहते हैं, जो उम्र दराज लोग होते हैं, तो क्या ये उनसे वायरल नहीं होगा, क्या उनको नहीं होगा? इन तमाम चीज़ों को लेके बच्चों की एक ही डिमांड है कि एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर देना चाहिए। और भी इसकी बहुत बड़ी वजह है, जी हाँ दोस्तों, नीट के एग्ज़ाम के लिए भी जो है मेडिकल सेक्शन में बहुत ही बड़ा एग्जाम्स है और इन तमाम चीज़ों को लेके सभी जो इस बड़े एग्जाम्स यानी कि इंजीनियरिंग और मेडिकल के बच्चे जब इस लेवल पर बात कह रहे हैं कि एग्जाम्स को अभी पोस्टपोन कर देना चाहिए, तो सरकार आखिर उनकी बातों पर ध्यान क्यों नहीं देती? सरकार एग्जाम्स को लेने के लिए मजबूर कर रही है, लेकिन खुद विधानसभा लोकसभा बंद करके रखी है। एग्जाम्स के साथ साथ यहाँ तक कि जो न्यायपालिका है वो भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अपने फैसले सुना रही है, यानी कि अदालत में भी कोई नहीं जा रहा है। आप समझ सकते हैं कि लेवल पॉलिटिक्स का किस हद तक गिर चुका है कि बच्चों के एग्जाम्स होने चाहिए, उन्हें सेंटर्स पे जाना चाहिए, वो चाहे 25 लाख हो चाहे 30 लाख हो, उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता, उन्हें उन्हें इन्फेक्टेड नहीं होगा, उनके पेरेंट्स को इन्फेक्टेड होगा तो होगा, उनको सरकार की कोई जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि देश अब तो आत्मनिर्भर बन चुका है। जी हाँ, प्रधानमंत्री के द्वारा ये बात कही गई कि देश अब आत्मनिर्भर बन रहा है, डिजिटलाइज बन रहा है, यानी कि बच्चों के लिए उनके ऊपर ये जो है बर्डन जबरदस्ती डाला जा रहा है, ये बोझ डाला जा रहा है कि आपको एग्जाम देना है, जबकि लोकसभा राज्यसभा इनको कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही न्यायपालिका में जो है ज़रूरत है। सभी लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से, वर्चुअल मीटिंग से जो है सब कुछ कर ले रहे हैं, चुनाव के लिए भी वर्चुअल मीटिंग हो रही है, लेकिन बच्चों के लिए जो है प्रैक्टिकली एग्जाम होगा, उन्हें एक सेंटर पे जाना होगा, इन तमाम चीज़ों को। चलते हैं अगली सबसे बड़ी वजह, दूसरी जो सबसे है वो है बाढ़। जी हाँ, आपने देखा है देश में किन किन जगहों पर किस हद तक बाढ़ आई है। जी हाँ, चाहे हम बिहार की बात करें, चाहे गुजरात की बात करें, चाहे केरल की बात करें, और बाढ़ भी इस कदर आई है कि आपको देख सकते हैं स्क्रीन पर कि पूरा का पूरा गांव डूब चुका है, पूरा का पूरा आप देख सकते हैं, चलने के लिए लोग जो है सहारे से चल रहे हैं, सड़कों पर पानी भरा हुआ है, लोग जो है निकल नहीं पा रहे बाहर। ऐसे हालातों में बच्चे अपने एग्जाम सेंटर्स पे कैसे पहुंचेंगे और कोई बच्चा कैसे रिवीजन कर सकता है और कैसे पढ़ सकता है इस हालात में कि जब उसे सर्वाइव करने के लिए घर में पानी है, चारों तरफ जो है बाढ़ से हाहाकार मचा हुआ है, कब क्या हो जाए किसी को कुछ नहीं पता, प्राकृतिक आपदा है, लगातार बारिश हो रही है, बिजली गिरने का डर है, घर गिरने का डर है, सड़कों पर बाहर नहीं निकल सकते। आप देख सकते हैं लाइव बोट की, जी हाँ दोस्तों, सारे लोग जी रहे हैं किस प्रकार बोट चलाई जा रही है सड़कों पर। ऐसे हालात में सरकार का कहना है कि बच्चे नीट और जेई का एग्जाम देने सेंटर पे पहुंचे। और ऐसे हालात के साथ साथ एक और बड़ी मुख्य वजह है कि रेलवे, जी हाँ, सरकार के द्वारा तमाम रेलवे पैसेंजर ट्रेनों को जो है रद्द किया गया है और अभी तक उन्हें अनिश्चित काल के लिए रद्द किया गया है। पहले तो 12 अगस्त तक के लिए जो है नोटिस आई थी कि नोटिस के बाद कि हो सकता है 12 अगस्त बाद खोल दिया जाए। जब आपने रेलवे बंद किया रखा है, मेट्रो बंद करके रखा है, मेल एक्सप्रेस तमाम ट्रेन बंद करके रखा है, तो बच्चे अपने एग्जाम सेंटर्स पे पहुंचेंगे कैसे? इसका सीधा इफेक्ट पड़ता है गरीब परिवार पर, गरीब बच्चों पर, क्योंकि गरीब परिवार के बच्चे जो इतने लंबे समय से तैयारी कर रहे, इतना खर्चा करके, अब उनके पेरेंट्स पे भी उनको दबाव पड़ेगा कि उन्हें परीक्षा देना होगा क्योंकि उनका पूरा साल बर्बाद चला जाएगा। अब ऐसे हालात में जो अमीर हैं वो तो चलिए अपने कार से चले जाएंगे, उनके पास इतनी सुख सुविधा है, उनके घर में पानी तो नहीं होता होगा, वो अच्छे खासे टावर्स में रहते होंगे, फ्लैट्स में रहते हैं, अपार्टमेंट्स में रहते हैं। लेकिन जो गरीब बच्चे हैं, जो नॉर्मल जगह पे आते हैं, जो नॉर्मल जगहों से जो है जी हाँ दोस्तों बच्चे पढ़ के आगे आते हैं, उन पर सबसे ज़्यादा इस एग्जाम का होगा। और सरकार कहीं ना कहीं गरीबों के जो है खिलाफ फैसला दे रही है। जी हाँ दोस्तों, इस बात से साफ साबित होता है कि सरकार को बच्चों के जीवन से कोई लेना देना नहीं है, उन्हें बस और सिर्फ एग्जाम्स को लेना है। एनटीए एग्जाम्स करा रही है जिसमें साफ-साफ कहा गया है कि एग्जाम्स को पोस्टपोन नहीं किया जाएगा क्योंकि कोरोना वायरस लगातार ऐसे चलता रहेगा और लोगों को इसके साथ जीने की आदत डालनी होगी। फिर क्यों तीन महीने का लॉकडाउन था, चार महीने का लॉकडाउन था, लोगों को अपने घर में रहने के लिए मजबूर किया गया था जब कोरोना वायरस के साथ ही हमें जीना था, उसकी वैक्सीन का कोई इंतजाम नहीं है। देश में कोरोना वायरस की रफ्तार पूरी दुनिया में एक समय हम चौदहवें पंद्रहवें स्थान पर थे और आज भारत जो है चौदहवें नहीं, भारत आज तीसरे स्थान पर है सबसे ज़्यादा कोरोना के मामलों को लेकर। ये एक बहुत बड़ी मुख्य वजह है कि कोरोना के वजह से भी, जी हाँ दोस्तों, देश में देख सकते हैं आप रफ्तार देखिए कोरोना वायरस की कि इस समय विश्व में सबसे ज़्यादा एक दिन में जो नए मामले निकलते हैं वो भारत है। और ऐसे हालात में जहां 25 से 30 लाख बच्चे एग्जाम सेंटर्स पे पहुंचेंगे, अलग-अलग सेंटर्स पे पहुंचेंगे, तो समझ सकते हैं इसमें कितनी ज़्यादा उछाल देखने को मिलेगी। बात करें एक एग्जाम्पल के तौर पे तो विदेश में जी हाँ दोस्तों एक स्कूल खोला गया जिसमें बच्चों को लाया गया जहां पे 2100 से ज़्यादा बच्चे जो है पॉजिटिव पाए गए थे। अमेरिका में भी एक स्कूल खोला गया जहां पे 95,000 बच्चों को जो है कोरोना पॉजिटिव पाया गया था। यानी कि ये सारी चीज़ें साफ-साफ सरकार को दिख रही है, समझ रही है सरकार, उसके बावजूद भी अपने फैसले पर अड़ी हुई है कि बच्चों के एग्जाम्स होने चाहिए, उनके लिए ये सारी चीज़ें जो है कोई मायने नहीं रखती। तो इन तमाम चीज़ों को लेके जी हाँ दोस्तों, लगातार सोशल मीडिया हो, चाहे यूट्यूब के माध्यम से हो, चाहे वो पेपर्स के न्यूज़ चैनल्स पर, तमाम जगहों पे अब तो बच्चे भूख हड़ताल पर भी बैठ गए कि ऐसे हालात में हमें घरों में रहने में दिक्कत हो रही है क्योंकि कोरोना वायरस एक तरफ बाहर फैला हुआ है, दूसरी तरफ बाढ़ आई हुई है, राज्य में सड़कें बंद है, पूरी तरह से जो है पानी से भरी हुई है। जी हाँ, बात करें रेलवे पूरी तरह से बंद है। तो ऐसे सिचुएशन में जहाँ जिसे हम कहते हैं कि पूरी तरह से जो आदमी प्राकृतिक आपदाओं से घिरा हुआ है, महामारी से घिरा हुआ है, ऐसे हालात में आप बच्चों के एग्जाम जबरदस्ती लेना क्यों चाहते हैं? देश के इतने प्रतिष्ठित एग्जाम है, ऐसे नहीं कि छोटे मोटे एग्जाम से यूनिवर्सिटी के हैं, दसवीं है, बारहवीं है, ये एग्जाम्स आपके जेई और मेन है। जी हाँ दोस्तों, जेई एग्जाम से, नीट एग्जाम से, जो कल आपको भविष्य में बेहतरीन इंजीनियर्स, बेहतरीन डॉक्टर्स देंगे आपको देश को, और उनके साथ आप ऐसा कर रहे हैं। तो ये बहुत अपने आप में एक निंदनीय बात है। जल्द ही जी हाँ दोस्तों सरकार इसके ऊपर फैसला सुनाएगी, क्योंकि एक बार फिर से इस मामले में जो है बहुत तेजी से जो है ये मामला गरमाया हुआ है। अगर आप भी इस वीडियो को पसंद करते हैं तो इस वीडियो को वायरल कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाइए, सरकार तक हमारे अपनी बात पहुंचानी है, चाहे किसी भी माध्यम से पहुंचाइए, चाहे फेसबुक हो, व्हाट्सअप हो, ट्विटर हो, जहां से भी हो, आप सरकार के पास सीधा पहुंचाइए कि बच्चों के भविष्य के साथ इस प्रकार का मजाक बिल्कुल नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर प्रधानमंत्री ने अपनी भाषण में साफ साफ जब पहले लॉकडाउन से कहा कि दोस्तों जान है तो जहान है, भले ही देश पंद्रह साल पीछे चला जाए वो चल जाएगा, लेकिन लोगों की जान बचाना उनकी पहली प्राथमिकता है। तो आज भी वो दिन कहाँ गए कि जब बच्चों के एग्जाम्स उनको जरूरी है कराना, बल्कि उनकी जान की कोई परवाह नहीं। एग्जाम्स हर साल होते रहेंगे, लेकिन जान एक ही बार मिलती है दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों के पास पहुंचे। सरकार इस बात से सहमत हो कि बच्चों को एग्जाम्स नहीं देना है, उन्हें पोस्टपोन कर दिया जाए, रद्द करने के लिए कोई नहीं कह रहा है, कुछ समय दे दीजिए ताकि बच्चों जो स्थिर हो जाए, जरा बाढ़ से निकल पाए, थोड़ा कोरोना वायरस की महामारी से निकल पाए। उन राज्यों में देखिए कि इन राज्यों में क्या हालात हैं जहाँ पर कोरोना वायरस बहुत तेज़ी से समय फैल रहा है। साथ ही विदेशों से अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं तो वहाँ से सीखिए किस प्रकार विदेशों में एग्जाम्स को लेने को लिए सरकार ने कुछ अलग रणनीति बनाई कि जिन राज्यों में बाढ़ नहीं है पहले वहाँ एग्जाम ले लिया जाए, जिन राज्यों में बाढ़ है वहाँ पे छोड़ दिया जाए, जिन राज्यों में कोरोना वायरस की रफ्तार कम है वहाँ पे एग्जाम्स लिया जाए, देखा जाए क्या सिचुएशन है। इस हिसाब से आप स्कीमें नहीं बना रहे हैं, आपने बस एक नोटिस जारी कर दिया जिसमें कहा गया कि बच्चों के एग्जाम्स होंगे। क्या आप सरकार ये नहीं सोचती कि किन किन राज्यों में बाढ़ से लोग ग्रसित हैं, परेशान हैं, लोगों के घर में पानी घुसा हुआ है, किन किन राज्यों में महामारी अपने चरम सीमा पर है, वहाँ पर निकलना मुश्किल है, ट्रेनें बंद है, इन तमाम चीज़ों को लेकर जी हाँ दोस्तों हमने भी आवाज़ उठाई है। उम्मीद करता हूँ आप भी हमारे सपोर्ट में आएंगे। धन्यवाद।